देखो motion in plane के बारे में हमने थोड़ा सा डिस्कस किया है, एक बार हल्का सा रिकैप दे रहा हूँ सिर्फ। प्लेन हमें पता है क्या है, पहले प्लेन के बारे में बात करते हैं। प्लेन बेसिकली क्या था, कोई, कोई, कोई प्लेन, एरोप्लेन, एरोप्लेन नहीं, क्योंकि एरोप्लेन, अगर हम एरोप्लेन का एग्जाम्पल समझेंगे तो वो थ्री डायमेंशनल में है बेटा, स्पेस में है। एरोप्लेन कभी भी प्लेन यहाँ नहीं है, सरफेस पे जो उड़ने वाली चीज़ होगी वो सरफेस पे क्यों चलेगी, वो स्पेस में उड़ेगी। उड़ने वाली चीज़ कहाँ उड़ती है, स्पेस में। स्पेस, स्पेस क्या हो गया बेसिकली, थ्री डायमेंशन। वो लेफ्ट भी जा रहा है, उस साइड भी जा रहा है और वो आगे भी जा रहा है, है ना। अगर ऐसा कुछ है तो वो क्या कर रहा है, वो थ्री डायमेंशंस कवर कर रहा है, X axis, Y axis and Z axis, तो वो स्पेस हुआ, तो इसलिए प्लेन तो नहीं है। तो टू डायमेंशन हमारे पास क्या हो गया, कैरम बोर्ड की गीटी, कैरम बोर्ड की गीटी, या फिर यहाँ पे अगर मैं एक कुछ भी कोई चीज़ छोड़ देता हूँ, वो यहाँ पे आ रही है, तो वो क्या कर रही है, वो एक्स एक्सिस का भी डिस्टेंस ट्रैवल कर रही है और वो वाई एक्सिस का भी। तो जब कोई चीज़ एक बारे में दो डायमेंशंस को कवर करेगी, दैट मीन्स वो प्लेन के अंदर घूम रही है। और जब हम ऐसे करके बना रहे हैं तो मतलब एक्स और वाई, तो ये नहीं होना चाहिए उसका, दैट मीन्स उसकी हाइट नहीं होगी, सरफेस होगा। ये जो है ये प्लेन सरफेस है। तो प्लेन क्यों है, क्योंकि इसमें एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस है, हम हाइट के बारे में बात नहीं करें, दैट इज प्लेन, डन है। अब प्लेन को रिप्रेजेंट जब हम कर रहे हैं तो इसके बाद हमारे पास आता है स्केलर और वेक्टर। स्केलर और वेक्टर की क्या कहानी है, थोड़ा सा हमने पिछले टॉपिक में डिस्कवर, डिस्कस किया हुआ है। ये स्केलर क्या होते हैं बच्चा, स्केलर बेसिकली वो चीज़ है जिसका हमारे पास क्या होता है, स्केलर्स आर दो सब्सटेंस जिसका सिर्फ मैग्नीट्यूड होगा। vectors क्या होंगे, vectors कोई ऐसी चीज़ जिसका क्या है, मैग्नीट्यूड एंड डायरेक्शन दोनों होंगे। ठीक है बच्चा, ठीक है, देखो जरा, अच्छा हाँ ठीक है, ट्रिपल थ्री वन जीरो लास्ट में, eight one four six nine triple three one zero. चलो देखो बच्चा, अब ध्यान दे, सुनो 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 एक बारी बस बच्चे और शुरू कर रहा है। तो हमारे पास स्केलर और वेक्टर का गेम है। स्केलर क्या होता है, something which only possess magnitude, vectors are something जिसके पास मैग्नीट्यूड और डायरेक्शन दोनों होंगे। अब मैग्नीट्यूड एंड डायरेक्शन का मोस्ट कॉमन एग्जांपल क्या होता है, डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट। जब हम डिस्टेंस की बात करते हैं तो डिस्टेंस क्या होता है हमारे पास, अगर कोई एक ऑब्जेक्ट इस पॉइंट से ए पोजीशन से घूमता हुआ या बी पे आया है, तो ध्यान से देखो यहाँ पर कोई डायरेक्शन का फर्क नहीं पड़ रहा था। तो ओवरऑल अगर मान लो यहाँ से आते हुए उसने टेन किलोमीटर्स का डिस्टेंस ट्रैवल किया, लेकिन अगर विद डायरेक्शन देखें तो उसने यहाँ से इस डायरेक्शन में फाइनल और इनिशियल पोजीशन है उसकी, फाइनल पोजीशन भी इनिशियल पोजीशन है। जब डायरेक्शन के हिसाब से देखा तो लेट अस अज्यूम थ्री किलोमीटर्स है ये। तो ये जो shortest distance between the two point आया, this is displacement which is vector quantity, क्योंकि ये डायरेक्शन कॉन्शियस है, इसके ऊपर डायरेक्शन का फर्क पड़ रहा है। डिस्टेंस पे डायरेक्शन का कोई लेना देना नहीं था, तो वो क्या थी, स्केलर क्वांटिटी। सिमिलरली डिस्टेंस पे डिपेंड कौन करता है, स्पीड। स्पीड क्या होता है, डिस्टेंस अपॉन टाइम टेकन। तो डिस्टेंस अगर हमारे पास वेक्टर स्केलर क्वांटिटी थी तो स्पीड भी क्या हुआ, स्केलर।
और वेलोसिटी क्या होता है? वेलोसिटी होता है displacement upon time. Since displacement vector quantity थी तो वेलोसिटी भी वेक्टर क्वांटिटी हो गई। डन है, ये बात समझ में आ रही है पक्का? अब हमारे पास क्या है, vectors कितने तरह के, और ये स्पीड और वेलोसिटी वाले एग्जाम्पल पे हम आगे फिर आएंगे, फिर एग्जैक्टली पता चलेगा। देखो दो तरह के vectors है बेटा। पहला है हमारे पास पोलर वेक्टर। पहला तो इन्हीं के बारे में बात करते हैं, पोलर वेक्टर। पोलर का मतलब क्या होता है बच्चा? These are those vectors which have a, has a straight starting point or a point of application and act along the direction of motion of the body. मतलब क्या हुआ? सिंपल, एक पॉइंट ऑफ एप्लीकेशन है, यहां पे लगाया और वो जिस डायरेक्शन में फोर्स लगा रही है उस डायरेक्शन में उसका मोशन शुरू हो गया। सिंपल बात है। ऐसा हमारे पास क्या हुआ? पोलर वेक्टर। पोलर वेक्टर के अंदर मतलब अगर मैंने, मेरे पास मान लो एक ऑब्जेक्ट है, मैं उसके ऊपर सामने की तरफ फोर्स लगाता हूं सीधा, तो ये ऑब्जेक्ट सीधा मूव कर जाएगा। तो उसमें जिस डायरेक्शन में फोर्स लगी, एक सर्टेन पॉइंट पे फोर्स लगी, वो point in the direction of motion चला गया, in the direction of application of force अगर चला गया तो हम उसे क्या कहेंगे? वो पोलर वेक्टर है। आगे एक आता है एक्सियल वेक्टर। पोलर वेक्टर का एग्जाम्पल समझ में आया? डिस्प्लेसमेंट। भाई डिस्प्लेसमेंट कैसे होगी? अगर मेरे पास यहां एक ऑब्जेक्ट है और उसमें मैं इस डायरेक्शन में फोर्स लगा देता हूं, बचे लास्ट में थोड़ा शांति, हाँ जी, मैं इस डायरेक्शन में अगर फोर्स लगा देता हूं तो क्या होगा? ये ऑब्जेक्ट इसी डायरेक्शन में डिस्प्लेस हो जाएगा, है ना? तो डिस्प्लेसमेंट इसी डायरेक्शन में गई, फोर्स इधर को लगी थी तो भी ऑब्जेक्ट उधर को मूव हुआ। तो ये हमारे पास क्या हुआ बच्चे? Simple polar vector. Axial vector क्या होता है? एक्सियल वेक्टर में हमारे पास these are those vector which represent rotation effect. Rotation effect का ये एग्जाम्पल समझो। अब ये हमें दिख रहा है, ये दिख रहा है तो मैं देखना, मैं ना अपने इस हाथ को मूव नहीं करने वाला हूं, मैं सिर्फ इसको क्या करूंगा, गोल घुमाऊंगा, मैं रोटेट कर रहा हूं। अगर मैं इसे कॉन्टिन्यूअसली रोटेट कर रहा हूं तो तुम देखना ये जो ऊपर वाला जो है गोल सा, ये ऊपर आता जा रहा है कि नहीं? मैंने इस हाथ को तो मूव नहीं किया, वो ऊपर कैसे आ गया? मैं रोटेटिंग एक्शन दे रहा हूं, मैं रोटेट कर रहा हूं और इसका मूवमेंट अलोंग दी सेंटर के अलोंग जो एक्सिस लाइन होगी उसके एक्सिस के अलोंग जा रहा है कि नहीं? ये बात समझ में आई है? तो ऐसे में हम क्या बात कर रहे हैं, एक्सियल वेक्टर क्या होगा कि अगर मैं क्लॉकवाइज घुमा रहा हूं तो थंब के डायरेक्शन में मिल रहा है हमें। ये कैसे निकलता था याद है? ये अगर इस डायरेक्शन में करंट निकलती थी तो मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन आती थी। तो सेम वो क्या था, वो एक्सियल वेक्टर वाला एग्जाम्पल हुआ कि अगर मैं ऐसे घुमाऊंगा तो जो आउटपुट आएगी वो थंब की डायरेक्शन में आएगी, मैं इस तरीके से घुमाऊंगा तो थंब की डायरेक्शन में आउटपुट आएगी। तो फोर्स कहां लग रही है, क्लॉकवाइज या एंटी क्लॉकवाइज, एक प्लेन में, लेकिन जो आउटपुट मिल रही है वो कहां मिल रही है हमारे पास, एक्सियल लाइन के अलोंग। एक्सियल लाइन समझ में आती है क्या होती है, जो सर्कल के सेंटर पे से जाती है। किसी को दिक्कत? परफेक्ट है। तो ये हमारे पास क्या आ गया बच्चे, एक्सियल vectors, ठीक है।
The clockwise or anti-clockwise respectively.
देखो ऐसा है कि अगर हम ये कहें कि ज़रूरी थोड़ी है कि अगर मैं क्लॉकवाइज घुमाऊं या एंटी क्लॉकवाइज घुमाऊं तो हमेशा ही ऊपर जाए, हमेशा नहीं होगा, जिस केस में होगा वही तो एक्सियल वेक्टर कहलाएगा। अब मैं जैसे कि मान लो मैं यहाँ एक चीज़ रखता हूँ, स्पिनर लेता हूँ और उसको सिर्फ घुमा देता हूँ, स्पिनर तो यहीं घूम रहा है, वो ऊपर और नीचे कहीं जा नहीं रहा है, तो उस केस में वो थोड़ी ना एक्सियल वेक्टर हुआ। हाँ जी, कुछ दुनिया में अगर मैं बात करूँ शायद गिन चुन के एक परसेंट ऐसे स्क्रू होते हैं जो उल्टा खुलते हैं, और उन एक परसेंट में सबसे कॉमन एग्जाम्पल होता है हमारा मार्कर। मार्कर देखो जैसे ये है, अगर मैं इसे ऐसे घुमा रहा हूँ तो ये नीचे जा रहा है, दिख रहा है? मैं अगर ऐसे घुमा रहा हूँ मतलब इस डायरेक्शन में घुमा रहा हूँ तो ये नट कहाँ जा रहा है, नीचे जा रहा है। लेकिन अगर इसमें मैं नीचे उल्टा घुमाता हूँ तो ये क्या हो रहा है, मैं अगर इसको घुमाऊंगा तो ये ऊपर आ जाएगा, ये खुल के मेरे पास आ गया, ठीक है। ये देखो ये ऊपर आ गया, दिखा? तो ये ऊपर आ रहा है अगर मैं ऐसे घुमा रहा हूँ, उस केस में क्या जा रहा था, वो नीचे जा रहा था, है ना, देखा था। तो इस केस में अगर मैं ऐसे घुमा रहा था तो वो दूसरी साइड में जा रहा है, ऐसे जब मैं घुमा रहा हूँ तो सिर्फ इसमें उल्टा होता है, ज़्यादातर मार्कर्स के अंदर उल्टा होता है, वरना यूनिवर्सली 99% हम हर चीज़ को इसी तरीके से बनाते हैं कि अगर तुम क्लॉकवाइज घुमाओगे तो थंब जो है, मतलब ये कर्लिंग फिंगर्स की डायरेक्शन में घुमाओगे तो थंब की डायरेक्शन में आउटपुट मिलती है। डन है। फिर हमारे पास अब आता है बच्चे वेक्टर। एग्जैक्टली वेक्टर है क्या? जब हमने बात करी है बच्चे वेक्टर की, देखो मैं वेक्टर को रिप्रेजेंट कैसे करूंगा। वेक्टर क्या होता है बच्चे, साथ के साथ लिखते चलेंगे बच्चे। ये ये एक वेक्टर की रिप्रेजेंटेशन है। ये वेक्टर क्या है, एरो हेड के साथ। ये एरो हेड क्या रिप्रेजेंट कर रहा है कि ये वेक्टर क्वांटिटी है। अब वेक्टर क्वांटिटी में क्या क्या होता है, स्केलर और वेक्टर, मतलब क्या डिफरेंस था, वेक्टर क्वांटिटी के अंदर स्केलर वाला मैग्नीट्यूड तो था ही, साथ में डायरेक्शन भी थी। तो इसके अंदर मैग्नीट्यूड होगा जिसको मैं मॉड के साथ रिप्रेजेंट कर रहा हूं और साथ में ए कैप लगा रहा हूं। ये ए कैप है जो, इसको हम प्रोनाउंस क्या करते हैं, ए कैप। ये बच्चा यूनिट वेक्टर होता है, यूनिट वेक्टर जो कि सिर्फ इसका मैग <clears throat> इसका जो मैग्नीट्यूड है वो क्या होगा, वन, लेकिन मैग्नीट्यूड वन है, ये हमें देगा क्या, सिर्फ डायरेक्शन। ठीक है, ये किस काम आता है, डायरेक्शन देने के लिए। और जो ये है इसको क्या कहते हैं, मॉड ऑफ वेक्टर या मैग्नीट्यूड ऑफ वेक्टर। तो मैग्नीट्यूड प्लस डायरेक्शन मिलके हमारे पास एक वेक्टर क्वांटिटी बनी कि नहीं।
समझ में आई? मैग्नीट्यूड और डायरेक्शन मिलके हमारे पास क्या आ जाता है, एक वेक्टर क्वांटिटी आ जाती है। किसी को दिक्कत? हम काफी बार इसको मॉड को ऐसे लिखने की जगह मॉड ऑफ वेक्टर ए को मैं डायरेक्ट ए लिख दूं, इसका मतलब भी क्या हुआ, वो मैग्नीट्यूड ही है। डन है बच्चा, ये सिंपल चीज़ है। मतलब मैं मैग्नीट्यूड ऑफ ए को डायरेक्ट ए लिख दूं, एरो हेड हटा के, इसका मतलब वो मॉड है उसका। डन। अब हमारे पास यूनिट वेक्टर क्या होता है, जैसे मैंने यहां बोला ये क्या है, यूनिट वेक्टर। तो यूनिट वेक्टर होता क्या है, ध्यान से देखो बच्चा, यूनिट वेक्टर है हमारे पास, a unit vector of a given vector is a vector of unit magnitude. Unit का मतलब क्या होता है, one magnitude, and has the same direction as that of given vector. तो किसी वेक्टर का यूनिट वेक्टर क्या हुआ, जिसका मैग्नीट्यूड तो वन है लेकिन गिवन वेक्टर के सेम डायरेक्शन में सब कुछ चल रहा है। समझ में आई है? अगर मैं किसी भी एक वेक्टर की बात करूं तो जिस डायरेक्शन में हमारा वेक्टर जा रहा था उसकी डायरेक्शन को रिप्रेजेंट कौन करता है, यूनिट वेक्टर। इन दोनों की डायरेक्शन सेम होगी यूनिट वेक्टर की और उस वेक्टर की, और मैग्नीट्यूड लेकिन यूनिट वेक्टर का क्या होता है, वन। नाम ही यूनिट है, यूनिट मतलब जिसका मैग्नीट्यूड वन है, सिर्फ डायरेक्शन पोजेस कर रहा है। हाँ जी ठीक है, पक्का। Next, A is equal to A into A cap, ये हमने अभी लिख दिया था। तो यूनिट वेक्टर को कैसे लिख सकता हूं, वेक्टर डिवाइडेड बाय मैग्नीट्यूड, है ना, लिख सकते हैं ऐसे बच्चे। लास्ट में पढ़ लो बेटा, टाइम वेस्ट कर रहे हो यार अपना। हाँ जी ये ठीक है, मैं यूनिट वेक्टर को लिख सकता हूं vector divided by magnitude, vector divided by modulus of vector, simple है ये तो। A unit vector is a unitless and dimensionless vector, represents direction only. ये याद रखना बेटा, यूनिट वेक्टर की ना तो कोई यूनिट है ना कोई डायमेंशन है, ठीक है, ना तो उसकी कोई यूनिट है ना उसकी कोई डायमेंशन है, वो सिर्फ और सिर्फ डायरेक्शन रिप्रेजेंट करता है। डन। अब देखो, अब मान लो मैं तुम्हें अगर जो मैं यूनिट वेक्टर की बात करूं, यूनिट वेक्टर हमारे पास अगर हम डायरेक्शन की बात करते हैं, देखो अब मान लो मैं बोल रहा हूं कि वो जो पीछे बच्चे शोर मचा रहे हैं, परेशान कर रहे हैं बार बार, वो बच्चे कहाँ बैठे हैं, वो बच्चे वहां बैठे हैं, मैं वहां कैसे बता दूं, है ना। मतलब मैं अगर जो मान लो तुम्हें एक एग्जांपल देता हूं, मैंने क्या किया, यहाँ पे एक बच्चा बुलाया, उसकी आंखों पे पट्टी बांध दी, और मैंने क्या है, मेरा टारगेट क्या है, उसके हाथ में एक डंडा दे दिया, और मेरे को वो जो पीछे बच्चे बैठे हैं उनमें से किसी के एक के सर पे डंडा लगवाना है। अब मैं उसे गाइड कैसे करूँ, आंखों पे पट्टी बंधी हुई है, तो मैं यहाँ पे एज एन ओरिजिन अपने आप को मान लेता हूँ। बच्चे को मैंने यहाँ खड़ा किया साइड में, मैंने कहा मैं ओरिजिन हूँ, मेरे हिसाब से उनका जो कोऑर्डिनेट है, लेट अस अज्यूम यहाँ से स्टेप्स गिने, एक दो तीन चार पाँच छः, लेट अस अज्यूम फिफ्टीन स्टेप्स सीधा, और 4 स्टेप्स राइट अगर बच्चा चला जाएगा तो और फिर डंडा मारेगा तो परफेक्ट किसी एक के तो बच ही जाएगा वो। हुआ? मैंने क्या बताया? 15 स्टेप सीधा, 4 स्टेप उधर। मतलब अगर मैं सीधे वाले को एक्स एक्सिस और राइट साइड वाले को वाई मान लूँ तो 15,4 कोऑर्डिनेट आया कि नहीं? तो मैंने वो जो डायरेक्शन थी उसको मैंने 15,4 की फॉर्म में बता दिया। लेकिन जब मुझे वो बताना था मैंने बोला 15 सीधा, सीधा क्या होता है? सीधा तो कुछ बना ही नहीं ना, तो मैं ये बोलूँ अलोंग वाई एक्सिस या अलोंग एक्स एक्सिस ज़्यादा क्लियर नहीं है। 15 क्या बताया? मैग्नीट्यूड। अलोंग एक्स एक्सिस या अलोंग वाई एक्सिस क्या बताई? डायरेक्शन। डन है? बात समझ में आ रही है? इसको मैं अब क्या बता रहा हूं, पहले ये देख लो एक बारी। यहां हमारे पास क्या है, जो आई कैप है ये क्या रिप्रेजेंट करती है बच्चा? Unit vector along X axis. I cap क्या है? It is a unit vector along X axis. J cap क्या है? It is a unit vector along Y axis. और के कैप क्या है? It is a unit vector along Z axis. समझ में आई? I cap is the unit vector along X axis, J cap is the unit vector along Y axis and K cap is the unit vector along Z axis. ये स्टैंडर्ड रहेगा। अब इसका मीनिंग क्या है इनका, I cap, J cap, K cap को हम यूज कैसे करेंगे? अब एक एग्जांपल लेते हैं, वही वाला जो अभी मैं बच्चों के लिए बता रहा था उसी पे ध्यान देंगे। देखो मान लेते हैं हम एक कोऑर्डिनेट सिस्टम के अंदर है। अब देखो कोऑर्डिनेट्स में तो हम हमेशा ही हैं, X axis, Y axis, Z axis हमेशा ही है। और अगर मुझे किसी चीज़ की डायरेक्शन बतानी है, किसी चीज़ की एग्जैक्ट पोजीशन बतानी है, तो कोई रेफरेंस पॉइंट लेना पड़ेगा। उस रेफरेंस के लिए बेस्ट क्या है हमारे पास? कोऑर्डिनेट्स। तो अब मैंने कोऑर्डिनेट सिस्टम बनाया, मान लो ऐसा एक्स एक्सिस, वाई एक्सिस, इधर को मेरे पास है एक्स, इधर को मेरे पास क्या है बच्चा वाई, और यहाँ पे क्या है ओरिजिन। अभी मैं टू डी में बता रहा हूँ, थ्री डायमेंशन नहीं, के कैप नहीं यूज़ कर रहा हूँ क्योंकि थ्री डी मेरे लिए ड्रॉ करना मुश्किल है और मैं जेड एक्सिस बनाऊंगा तो तुम्हारे लिए शायद अभी सोचना मुश्किल होगा, तो दो मिनट बाद बाहर आऊँगा। अब मान लो यहाँ से ऐसे चलते हुए ये हमें पॉइंट्स पता है, ग्राफ सबको पता है क्या होता है। एक कोई पॉइंट है यहाँ पे, इसके कोऑर्डिनेट मान लेते हैं सिक्स कॉमा फोर। तो कोई ऐसा बच्चा है जिसको सिक्स कॉमा फोर का मतलब नहीं पता? सबको पता है कि इसका मतलब हुआ कि यहाँ पे ये जो डिस्टेंस है वो सिक्स है और ये जो डिस्टेंस है ये फोर है, बिल्कुल ठीक है। तो मैं इस ओरिजिन के रिस्पेक्ट में अगर इसकी पोजीशन बताना चाहता हूं वेक्टर की फॉर्म में, ये नाम ओ, ये ए पॉइंट, तो ये जो ओ ए वेक्टर है मैं इसे कैसे बताऊं? मैं इसे कैसे बताऊंगा? सिक्स का magnitude along X axis. Along X axis की डायरेक्शन को कौन बताता है? आई कैप प्लस फोर का मैग्नीट्यूड अलोंग जे कैप। किसी को दिक्कत? मैंने डायरेक्शन बता दी, मैंने ये बताया सिक्स का मैग्नीट्यूड आया था एक्स एक्सिस के अलोंग, फोर का मैग्नीट्यूड आया था वाई एक्सिस के अलोंग। एक्स एक्सिस की डायरेक्शन को कौन रिप्रेजेंट करता है? आई कैप। वाई एक्सिस की डायरेक्शन को कौन रिप्रेजेंट करता है? जे कैप। डन है? ऐसा ही अगर अब मान लो मैं थ्री डायमेंशन में होता, थ्री डायमेंशन समझते हो, एक्स एक्सिस, अच्छा
कॉमन वगैरह निकाल सकते हैं।
नहीं, हाँ वो ले सकते हैं, टू कॉमन ले लो, कोई फर्क नहीं पड़ेगा। मतलब अब कोई बच्चा ये कहे मैं जबरदस्ती इसमें से मैं ऐसे करके लिखना चाहता हूं तो लिख लो, बट वो फिर उस तरह की जस्टिफिकेशन नहीं दे रही है ये चीज़, क्योंकि सिक्स आई कैप मतलब अल्टीमेटली ब्रैकेट ओपन होके वही ऊपर वाला ही बनेगा। हम लेकिन कर सकते हैं ये टू कॉमन लेना, नहीं डिफरेंट नहीं है, सेम बात है। ये बात समझ में आ रही है बच्चा? अब मेरे को चाहिए, अगर मैं थ्री डायमेंशन में बता रहा हूं तो देखो एक्स एक्सिस, वाई एक्सिस और जेड एक्सिस, अब ये तीन आ गया तो आई कैप, जे कैप और के कैप आ जाएगा। तो अगर यहां पर मान लो ये के कैप ऐसे है, समझ रहे हो ना थ्री डायमेंशन किस तरीके से, ये एग्जैक्टली इसको रिप्रेजेंट कर रहा है, म्यूचुअली परपेंडिकुलर तीनों लाइन्स है आपस में। तो यहां पे अगर मेरे पास जेड है तो इसके लिए अगर इसका एक और होता, मान लो यहाँ थ्री हो जाता, तो मैं इसको क्या लिखता, ओ ए वेक्टर जो हमारे पास बनता six I cap plus four J cap plus three K cap, बनता कि नहीं? समझ में आया? और अगर मुझे इसका सिर्फ मैग्नीट्यूड निकालना है तो अब देखो मैग्नीट्यूड कैसे निकलेगा, ओ ए का मैग्नीट्यूड वो कैसे निकलेगा, स्क्वायर रूट ऑफ सिक्स का स्क्वायर प्लस फोर का स्क्वायर प्लस थ्री का स्क्वायर अंडर द रूट। ये क्या हुआ हमारे पास फॉर्मूला, मॉड निकालने का या वेक्टर के मैग्नीट्यूड को निकालने का फॉर्मूला आ गया हमारे पास। ठीक है, एग्जैक्टली पाइथागोरस। अगर टू डायमेंशनल होता तो पाइथागोरस ही बन रहा था, सिक्स का स्क्वायर प्लस फोर का स्क्वायर, तो इस डिस्प्लेसमेंट का मैग्नीट्यूड आ जाता कि नहीं? तो वही थ्री डायमेंशनल में पाइथागोरस हो गई एक तरह से। डन है? किसी को इसमें दिक्कत? मैं इसको एक बार आप स्टैंडर्ड फॉर्म में लिख दो। तो मान लो हमारे पास एक वेक्टर है बच्चा ओ ए वेक्टर, या सिंपल ए वेक्टर नाम रख लेते हैं, छोड़ो। हमारे पास ए वेक्टर है जिसके कोऑर्डिनेट्स मान लेते हैं A X along I cap, A Y along J cap, A Z along K cap. ये X axis, Y axis, Z axis के अलोंग आया। और अगर मैं इस वेक्टर का मैग्नीट्यूड निकालना चाहता हूं तो कैसे निकलेगा, square root of A X का स्क्वायर प्लस ए वाई का स्क्वायर प्लस ए जेड का स्क्वायर। कोई परेशानी? और अगर मैं इसका यूनिट वेक्टर निकालना चाहता हूं तो यूनिट वेक्टर क्या था बच्चा, vector divided by its magnitude.
था कि नहीं? तो वेक्टर की वैल्यू क्या है? A x i cap plus A y j cap plus A z k cap whole divided by square root of A x का स्क्वायर प्लस ए वाई का स्क्वायर प्लस ए जेड का स्क्वायर। डन है? कोई परेशानी किसी को? ठीक है ना? तो ये हमारे पास यूनिट वेक्टर निकल गया। डन है? दक्ष से लिख नहीं रहे हो साथ में, पता चल गया? ये साथ के साथ नोट डाउन करते रहो बच्चे इसमें। डन, ठीक बात है। अब इक्वल vectors क्या होते हैं? इक्वल नाम से समझ में आता, बराबर होंगे। अब दो vectors अगर इक्वल हैं, vectors अगर इक्वल हैं तो क्या होना चाहिए? उनकी डायरेक्शन और उनके मैग्नीट्यूड दोनों बराबर होने चाहिए, है ना? दोनों की डायरेक्शन भी सेम होनी चाहिए और दोनों के मैग्नीट्यूड भी सेम होने चाहिए। अगर यहाँ पे मेरे पास ए और बी आपस में इक्वल हैं तो जितनी लेंथ का ये वेक्टर है उतनी ही लेंथ का ये वेक्टर, और जिस डायरेक्शन में ए जा रहा है सेम डायरेक्शन में बी जाना चाहिए, तो हमारे पास दोनों वेक्टर क्या कहलाएँगे? इक्वल होंगे। डन है? तो इक्वल vectors कब होते हैं बच्चा? जिस टाइम पे हमारे पास डायरेक्शन एंड मैग्नीट्यूड दोनों की दोनों इक्वल होती है। ठीक है, तो वो vectors क्या हो जाते हैं? इक्वल। फिर हमारे पास आता है नेगेटिव वेक्टर। नेगेटिव नाम से पता चल रहा है, नेगेटिव कब होते हैं? मैग्नीट्यूड में तो नेगेटिव होता ही नहीं है, डिस्टेंस कभी माइनस में नहीं आता, स्पीड कभी माइनस में नहीं आती। वेक्टर नेगेटिव कब आता है? जब डायरेक्शन उल्टी हो जाए, मतलब मैग्नीट्यूड दोनों का सेम होगा लेकिन डायरेक्शन ऑपोजिट होगी, तो हम उसे क्या कहेंगे बच्चा? A is negative vector of B. समझ में आ गया? यहाँ पे ए कहाँ जा रहा है बच्चा? लेफ्ट टू राइट, बी कहाँ जा रहा है? राइट टू लेफ्ट। तो इन दोनों की डायरेक्शन अपोजिट है, मैग्नीट्यूड सेम है, तो A can be written as minus of B vector. Done है? क्लियर है बच्चा नेगेटिव वेक्टर का कंसेप्ट? मैग्नीट्यूड में सेम, डायरेक्शन में एक दूसरे के उल्टे। फिर आता है कोइनिशियल वेक्टर। कोइनिशियल क्या होता है बच्चा? कोइनिशियल vectors हैं, the vectors are said to be coinitial if their initial point is common. अगर उनका initial point, that mean starting point अगर सेम है, यहां दिख रहा है ये दोनों vectors यहां से स्टार्ट हो रहे हैं, इनिशियल पॉइंट सेम है तो ये कोइनिशियल हो गए। दोनों वेक्टर ओरिजिनेट कहां से हो रहे हैं? ओ पॉइंट से, एक इधर आ गया एक इधर आ गया, तो ये क्या कहलाएंगे? कोइनिशियल वेक्टर। डन है? पक्का सुजल बच्चा समझ में आ रहा है? हाँ जी चिराग, पता चल रहा है बच्चा? चलो फिर है कोलिनियर vectors. कोलिनियर का मतलब क्या है? These are those vectors which are having equal और unequal magnitude and are acting along parallel straight line. ये कोलिनियर vectors हैं, इसमें हमें मैग्नीट्यूड से लेना देना नहीं है, डायरेक्शन पर कैसी होनी चाहिए? पैरेलल। अब पैरेलल का मतलब क्या हुआ? इधर जाए उधर जाए या ऑपोजिट जाए, है तो पैरेलल ही है।
है ना। डायरेक्शन तो अल्टीमेटली पैरेलल है। तो अगर हमारे पास डायरेक्शंस इनकी आपस में पैरेलल होती हैं तो उनको हम क्या कहते हैं? कोलिनियर वेक्टर। डन है। फिर आता है कोप्लेनर वेक्टर। कोप्लेनर क्या होता है बेटा? जब सेम प्लेन में लाई करेंगे, एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस के अंदर लाई कर रहे हैं ये सारे, तो ये vectors हमारे पास क्या आ गए हैं? ये जब एक ही प्लेन में लाई करें, जैसे एक्स वाई प्लेन में लाई करें, वाई जेड में करें, जेड एक्स में करें, किसी एक प्लेन में लाई करना चाहिए। बच्चों प्लेन का कंसेप्ट समझ में आ रहा है ना तुम्हें क्या है? जैसे अगर ये मेरे पास है, देखो ये एक्स है, ये वाई है, तो ये एक्स वाई प्लेन बन गया। तो इस प्लेन में जब सब कुछ लाई करेगा तो ये क्या हुआ? एक्स वाई प्लेन। ये क्या बन गया? ये वाई था, ये जेड था, तो ये क्या हो गया? वाई जेड प्लेन। तो सिर्फ इस पे लाई करे सब कुछ, समझ में आई? तो वो एक सर्टेन एक ही प्लेन में लाई करेंगे तो हम उन्हें क्या कहेंगे? कोप्लेनर वेक्टर। डन है। कोप्लेनर के बाद आता है बच्चा लोकलाइज्ड वेक्टर। लोकलाइज्ड vectors क्या होते हैं? It is that vector whose initial point is fixed. जिसका इनिशियल पॉइंट बिल्कुल फिक्स है वो क्या होगा? लोकलाइज्ड वेक्टर।
तो को इनिशियल और इसमें क्या फ़र्क है?
किसमें? लोकलाइज्ड और
को इनिशियल।
को इनिशियल और लोकलाइज्ड वेक्टर के अंदर। को इनिशियल का मतलब क्या था? जिनका इनी, दो ऐसे vectors जिनका इनिशियल पॉइंट सेम था। लोकलाइज्ड एक ही वेक्टर के बारे में बात कर रहे हैं। लोकलाइज्ड उस वेक्टर का नाम है जिसका इनिशियल पॉइंट फिक्स है, समझ में आई? और जो तुम बोल रहे हो को इनिशियल, उसमें क्या दो vectors का रिलेशन है भाई, दोनों का इनिशियल पॉइंट सेम होना चाहिए। ये जरूरी नहीं है कि दोनों का फिक्स है कि नहीं है। डन है। नॉन लोकलाइज्ड क्या होगा? It is that vector whose initial point is not fixed and it is also called free vector. Initial point fix नहीं है मतलब जहां मर्जी से स्टार्ट कर देंगे। जैसे मान लो मैं डिस्प्लेसमेंट की बात कर रहा हूं, अगर मैं ये कहूं कि विद रिस्पेक्ट टू ओरिजिन बताओ तो डिस्प्लेसमेंट अलग चीज़ है, लेकिन अगर मैं कहूं कि आफ्टर फाइव सेकंड्स कितनी हो रही है, फिर आफ्टर सिक्स सेकंड्स कितनी हो रही है, हर एक सेकंड बाद कितनी बदल रही है, तो हर एक सेकंड के बाद उसकी इनिशियल पोजीशन बदल रही है कि नहीं, इनिशियल फाइनल हर बार बदल रही है, तो नॉन को इनिशियल हो गए, मतलब नॉन लोकलाइज्ड हो गए। डन है। फिर आता है हमारे पास position vector and displacement vector. इसको समझना बहुत ज़्यादा रेलेवेंट सी और इंपॉर्टेंट सी चीज़ है, मैं बोर्ड पे बता रहा हूँ, ध्यान से देखना। पे हमारे पास हमने क्या बात करी है बच्चा अभी, vectors के बारे में सारा क्लियर है, वेक्टर की रिप्रेजेंटेशन सबको क्लियर हो गई है, है ना। तो अब हम बात करने वाले हैं डिस्प्लेसमेंट और पोजीशन वेक्टर। देखो मैंने शुरू में कहा था vectors की सबसे ज़्यादा हमें ज़रूरत क्यों पड़ी, हमें vectors की इसलिए ज़रूरत पड़ी है क्योंकि मुझे किसी चीज़ की अगर पोजीशन बतानी है तो मैं कैसे बताऊं, फ्रेम ऑफ रेफरेंस लेके। कोई ऐसा कुछ होना चाहिए ना जिसके रेफरेंस में हम पोजीशन बताएं। जैसे मैंने वो एग्जाम्पल दिया था कि डंडे के साथ बच्चा यहाँ से वहाँ जा रहा है, तो अगर मैं रेफरेंस पॉइंट ना रखूं कि मेरे रिस्पेक्ट में यहाँ से इतनी स्टेप या खुद के इनिशियल पॉइंट के हिसाब से इतनी स्टेप्स, तो जहां मर्जी बोल दो कुछ उसे समझ ही नहीं आना चाहिए, है ना। अगर एक बार इमेजिन करके देखो, अगर हम स्पेस में चले जाते हैं, स्पेस में कुछ नहीं दिख रहा है, ना कोई प्लैनेट ना कुछ, तो वहाँ क्या है, इनिशियल पॉइंट नहीं है। तो अब तुम लेफ्ट और राइट डिसाइड ही नहीं कर सकते, लेफ्ट साइड राइट साइड हाथ के हिसाब से पता चल रहा है, but east west north south है कुछ, कुछ नहीं है, ऊपर नीचे है कुछ, कुछ नहीं है, क्योंकि ऊपर नीचे भी हम अर्थ के हिसाब से देख रहे हैं, अर्थ के ऊपर जा रहे हैं तो ऊपर नीचे आ रहे हैं तो नीचे। लेकिन अगर मैं इस सरफेस को हटा दूं यहाँ से, इनिशियल पॉइंट मतलब हमारे पास अगर फ्रेम ऑफ रेफरेंस नहीं है तो सारा कुछ बदल जाएगा फिर तो, है ना। तो ऐसे में हमें अगर किसी की पोजीशन बतानी है, किसी की डिस्प्लेसमेंट बतानी है, किसी की वेलोसिटी बतानी है, फोर्स बतानी है कि कहाँ से क्या लग रहा है, तो हमें vectors की ज़रूरत थी। अब vectors की ज़रूरत थी तो उस हिसाब से अगर मुझे पोजीशन बताना है तो हम पोजीशंस के लिए क्या यूज़ करेंगे, देखो ज़रा, हम पोजीशन वेक्टर और डिस्प्लेसमेंट वेक्टर की बात कर रहे हैं। तो मैं अभी ना टू डायमेंशन में ही रख के चल रहा हूँ, प्लेन में चल रहे हैं हम सारा कुछ। यहाँ पे मान लो मेरे पास एक्स एक्सिस है, यहाँ पे अपने पास क्या है, वाई एक्सिस। नहीं ना बच्चा, अब हमारे पास एक कोऑर्डिनेट है, मान लेते हैं यहां से ऐसे करें, ये जो ए है ओ से ए तक, ये x1 और y1 है, मान लो x1 और y1, ये क्या है, इनिशियल पोजीशन। ये क्या बता रहे हैं तुम्हें, इनिशियल पोजीशन, जहां पे हमारा ऑब्जेक्ट इनिशियली था, बिल्कुल ठीक है। अब यहां से वो डिस्प्लेस होके इधर आ गया, वो क्या हुआ, वो वहां से डिस्प्लेस होके इधर आ गया, कोई दिक्कत। और जब वो यहां पहुंचा तो उसके कोऑर्डिनेट्स कितने आए, बी पॉइंट पे पहुंच गया एक्स टू वाई टू, कोई दिक्कत किसी को, सिंपल बात है भाई, पहले यहां था वो डिस्प्लेस इधर हुआ, तो हमारा initial position vector, initial position vector क्या था बच्चा, ओ ए। ये क्या था, X one I cap plus Y one J cap था कि नहीं। और फाइनल पोजीशन वेक्टर क्या है, O B. Final position vector क्या है बच्चा, O B, and it is equal to X two I cap plus Y two J cap. ना ना, अब एक बात बताओ जरा, डिस्प्लेसमेंट का फॉर्मूला क्या होता था? नॉर्मली हम डिस्प्लेसमेंट क्या कहते थे, final position minus initial position, याद है? डिस्प्लेसमेंट क्या होती थी, final position minus initial position. तो अगर मैं डिस्प्लेसमेंट वेक्टर निकालना चाहता हूं तो क्या होना चाहिए, final position vector minus initial position vector. नहीं, पक्का? गुरलीन हेलो, गुम हो रखी है बच्चा, वापस आओ, आ जाओ यहाँ पे। डोरेमोन की दुनिया में चली गई थी, बीच में गायब हो गई थी। मेरी बात सुनो बच्चे, एक और, जब तुम्हें लगे कहीं पे, देखो मैं एक सिंपल सी बात बता रहा हूँ, अभी ना प्लस वन स्टार्ट हो रही है, कोई आफत नहीं है, कोई बहुत ज़्यादा दिक्कत नहीं है, लेकिन एक ना रूल रखो, हमारे बीच में आपस में ना ट्रांसपेरेंसी रहनी चाहिए। किस तरह की ट्रांसपेरेंसी? मैं तुम्हें इंसान मानूं, तुम मुझे इंसान मानो। अब इंसान का बिहेवियर कैसा है, अगर मैं यहाँ खड़े होकर तुम्हें डेढ़ घंटा, दो घंटा, तीन घंटा पढ़ाऊँ तो तुम लगातार तीन घंटा मेरी बकवास, मेरी शक्ल को नहीं झेल पाओगे। तो तुम बीच बीच में कहीं कहीं ऐसा होगा कि गुम हो जाते हो। मैं उसको एक्सेप्ट करते हुए तुम्हें बीच में ब्रेक देता हूँ और मैं लगातार कभी तीन घंटे, डेढ़ घंटा, दो घंटा पढ़ाता ही नहीं हूँ, ब्रेक दे दे के पढ़ाता हूँ। लेकिन उसके बाद भी शायद कुछ ऐसा है कि जिसकी वजह से तुम गुम हो जाते हो। अब जब मैं पढ़ा रहा था तो मान लो वो बच्ची जिंदा जिंदा थी, सिर्फ फिजिकली जिंदा थी, मतलब ऐसे यहाँ पे प्रेजेंट थी फिजिकली, मेंटली नहीं थी। वो ऐसे देखते देखते होता नहीं, देख रहे हैं पर पता नहीं किसे देख रहे हैं और गुम हो जाते हैं एकदम से। वो ऐसे थी, आ कहाँ आ रहे हैं, सब आ रहा है, सब बढ़िया है, वो नहीं होता, हिप्नोटाइज हो रखी थी वो। तो ऐसी सिचुएशन लेकिन लंबी नहीं चलती है, हार्डली तीस सेकेंड चालीस सेकेंड के लिए हम बीच में आ जाते हैं इस पोजीशन पे। तो कभी ऐसा लगे ना कि तुम सुन रहे थे, समझ नहीं आया था, इंस्टेंटली जैसे ही तुम जिंदा होते हो, बाई चांस कोशिश तो मैं ही करता हूँ कि तुम्हें जिंदा कर दूँ क्योंकि एक्सप्रेशन <laughs> समझ में आ जाते हैं, लेकिन अगर इन केस मैं मिस कर जाता हूँ और तुम एकदम से रिवाइव करते हो, वापस से वापस प्रकट होते हो यहाँ पे, तो, तो इंस्टेंटली टोक दो कि सर एक बार रिपीट कर दो। क्योंकि अगर ये टॉपिक चला गया ना और मैंने ये मान लिया कि तुम्हें आ गया, तुम पूछ नहीं रहे हो, तो वो वाला ना वहाँ पे एक गड़बड़ हो जाएगी, वहाँ ना एक गैप क्रिएट हो जाएगा। तो मैं एक्सेप्ट करने के लिए तैयार हूँ इस चीज़ को कि भाई अगर कुछ मिस होता है तो कोई बड़ी आफत नहीं है, कोशिश क्या करेंगे। लेकिन जब वापस आते हो, जिंदा हो जाते हो, तो जिंदा होके मुझे बता दो कि सर मैं मर गया था या मर गई थी, मैं वापस प्रकट हुआ हूँ, तो एक बार ये वाला फिर से बात बता दो। और इतनी कहानी करने की ज़रूरत नहीं, बस ये बोलो सर एक बार रिपीट कर दो, तो वो छोटा सा टॉपिक जहाँ से तुम गुम हुए थे मैं रिपीट कर दूँ, कैरी फॉरवर्ड मत हो। सेम गोज फॉर अंडरस्टैंडिंग। ये मतलब ना क्लास रूल है, सिंपल, तुम्हारा काम है पूछने का, मेरा काम है बताने का। तुम पूछ नहीं रहे हो तो तुम फेल हो रहे हो, मैं बता नहीं रहा हूँ तो मैं फेल हो जाऊँगा। जितना हो सके पूछो, कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन अगर समझ नहीं आ रहा तो हाँ मत करो, या मत बोलो कि हाँ आ गया कोई बात नहीं। कई काफ़ी बार मैंने तुम्हें देखा कि तुम ना स्ट्रगल कर रहे हो तो कि समझ नहीं आ रहा पर फिर भी क्या बोलोगे, हाँ ठीक है सर आ गया, शायद तुम्हारे दिमाग में चल रहा होता है, फिर कभी पढ़ेंगे तो आ जाएगा। प्लस वन प्लस टू का सिलेबस इतना कम नहीं होता है कि हम टेंथ की तरह चार या पाँच बार रिपीट कर लें, हम दो बार कर लेंगे वो बहुत अच्छा रह जाएगा, है ना। तो कोशिश करो पहली बारी में एटलीस्ट समझते तो ढंग से चलो, दो बार प्रैक्टिस हो सकती है, पूरा चैप्टर पूरा सिलेबस रिपीट नहीं हो सकता, ठीक है। तो साथ के साथ इंटरेक्ट करते चलो और बीच में टोक दो अगर नहीं आ रहा है, जितना हो सके पूछो साथ के साथ। अब वापस आते हैं मुद्दे पे। यहाँ पे हमारे पास क्या बचा, position vector O A, initial position, final position. Displacement क्या होती थी, final position minus initial position, यही होता था। तो डिस्प्लेसमेंट वेक्टर क्या होगा? अब अगर मैं डिस्प्लेसमेंट वेक्टर की बात कर रहा हूं वो क्या है, ए बी। ए बी क्या है, डिस्प्लेसमेंट वेक्टर। और डिस्प्लेसमेंट वेक्टर क्या होगा, final position vector minus initial position vector, है ना? यही होता था displacement, final position minus initial position. यहाँ vectors हैं तो final position vector minus initial position vectors. OB की वैल्यू क्या है बेटा? X two i cap plus y two j cap minus x one i cap plus y one j cap. किसी बच्चे को इसमें परेशानी? अब मैं आई कैप आई कैप वालों को इकट्ठा लिख लो, x two i cap minus x one i cap plus y two j cap minus y one j cap. किसी बच्चे को दिक्कत है इसमें? ये भी बिल्कुल ठीक है। आई आई कॉमन ले लेते हैं तो क्या बनेगा? X two minus x one i cap plus y two minus y one j cap, बना के नहीं? And this is our displacement vector. अब इस
पूछ रहा था मैं कि कॉमन ले सकते हैं।
I cap J cap common ले सकते हैं, नंबर नहीं कॉमन लिया, ठीक है। अब इसका मीनिंग समझो डिस्प्लेसमेंट का हुआ क्या। अब देखो बेटा, यहां से अगर मैं देखूं, ये पोजीशन क्या थी? एक्स वन, ये क्या थी? एक्स टू। तो ये डिस्टेंस कितना था, ये डिस्प्लेसमेंट कितना था? X two minus x one, ये था कि नहीं? ये किसके अलोंग आया है? एक्स एक्सिस के अलोंग। सिमिलरली ये किसके अलोंग आया है? वाई एक्सिस के अलोंग आया कि नहीं? तो हमारे पास ओवरऑल इस ट्रायंगल के अंदर ए बी क्या है? ये जो है x two minus x one, ये y two minus y one, ये हमारे पास डिस्प्लेसमेंट vectors है अलोंग एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस। और अगर मुझे अब ए बी का मॉड निकालना है, अगर मुझे ए बी का मैग्नीट्यूड निकालना है, जो कि ए बी क्या थी? X two minus x one का होल स्क्वायर, तो मैग्नीट्यूड क्या होता है बेटा? X two minus x one का whole square plus y two minus y one का होल स्क्वायर। लग गया कि नहीं? एक तरह से डायरेक्ट पाइथागोरस ही लगी, और तो कुछ नहीं है। ये हमारे पास क्या आ गया? डिस्प्लेसमेंट वेक्टर, और ये क्या आए थे हमारे पोजीशन vectors, ये जो ऊपर आए थे। किसी को परेशान है इसमें? पोजीशन वेक्टर और डिस्प्लेसमेंट vectors का गेम समझ में आ गया। यहाँ पर भी जो मैंने कराया हुआ है वो यही चीज़ थी कि ये हमारे पास क्या है? पोजीशन वेक्टर, पोजीशन वेक्टर, बीच में आ गया डिस्प्लेसमेंट वेक्टर। डन है, समझ में आ गया बच्चा? अब आता है multiplication of a vector by scalar और रियल नंबर। बहुत सीधी सी चीज। मैं क्या बात कर रहा हूँ, किसी एक वेक्टर को मैं किसी स्केलर वैल्यू के साथ मल्टीप्लाई करके देख रहा हूँ। तो देखो, अगर मैं किसी एक वेक्टर को स्केलर वैल्यू के साथ मल्टीप्लाई करूंगा, स्केलर वैल्यू क्या होती है बेटा? सिंपल नंबर है ना। मान लो मेरे पास एक वेक्टर है जिसकी वैल्यू है टू आई कैप plus three J cap, ठीक है। अब मैंने कहा कि मैं इसको किससे मल्टीप्लाई करना चाहता हूँ, मैं फाइव टाइम्स ऑफ ए कैप देखना चाहता हूँ क्या आएगा, तो क्या आएगा, फाइव से मल्टीप्लाई कर दो। इसमें तो कोई रॉकेट साइंस नहीं है ना, इसमें क्या हुआ, ये तो सीधा सीधा मल्टीप्लाई कर दो, क्या करना है, फाइव टू ज़ा टेन प्लस फिफ्टीन जे कैप, तो ए के पाँच गुना हो गया, सीधा मल्टीप्लाई कर दिया, कुछ भी नहीं किया हमने। और तो ये क्या होता है, नॉर्मल स्केलर मल्टीप्लिकेशन। तो इसको जब हम लिखें तो अगर मेरे पास vector X I Y J Z K cap में है, एन टाइम्स करेंगे तो हर वैल्यू को एन से मल्टीप्लाई कर दो, सॉर्टेड है, है ना। हमने क्या किया, जहाँ एन आया हर वैल्यू को मैंने एन से मल्टीप्लाई कर दिया और ऐसा बन जाएगा ये, डन। अब आता है बच्चा रिजल्टेंट वेक्टर, बहुत ज़्यादा रेलेवेंट और बहुत ईजी चीज़, लेकिन आसान सी है, समझते हैं अभी, इंपॉर्टेंट बहुत है। रिजल्टेंट क्या है, मतलब ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्यों है ये, क्योंकि ये अपना जितने भी physics के अंदर न्यूमेरिकल्स लगते हैं, जितने भी हमारे प्लस वन प्लस टू के अंदर कंसेप्ट लगेंगे, ज़्यादातर में हम रिजल्टेंट की बात कर रहे होंगे। अब रिजल्टेंट का एग्जैक्ट मीनिंग क्या होता है, रिजल्टेंट समझ में आता है, होता क्या रिजल्टेंट होता है भाई मिला जुला के नेट असर क्या निकल रहा है, एक तरह से नेट फोर्स का ही नाम है रिजल्टेंट फोर्स, और कुछ नहीं है। यहां पर रिजल्टेंट वेक्टर हमें क्या देगा, resultant vector of two और more vectors is defined as the single vector which produces the same effect as is produced by individual vectors together. यही हुआ, मैं क्या बोल रहा हूं, तुम तीन लोग मिलके जितना काम करोगे मैं अकेला कर लूंगा, मैं तुम्हारा रिजल्टेंट वेक्टर हूं। जो इफेक्ट तीन vectors मिला के कर रहे थे, अगर उन तीनों के बराबर एक ही कोई वेक्टर इफेक्ट क्रिएट कर पाए तो उनका रिजल्टेंट वेक्टर हुआ कि नहीं। समझ में आई ये बात? अब वेक्टर एडिशन में क्या होता है बच्चा, वेक्टर एडिशन के अंदर दो वेक्टर सेम डायरेक्शन में प्लस कर दिया, रिजल्टेंट क्या निकलेगा, एल्जेब्रिक सम। अब मैंने कहा एक वेक्टर है इधर, दूसरा वेक्टर भी इधर है, तो दोनों का रिजल्टेंट कितना निकलेगा, दोनों का प्लस कर देते हैं, रिजल्टेंट वेक्टर आएगा उनका, है ना। रिजल्टेंट वेक्टर अगर हम एडिशन के हिसाब से ले रहे हैं तो दोनों vectors का नेट एल्जेब्रिक सम जो आ गया वो रिजल्टेंट आ गया, सॉर्टेड है। मैग्नीट्यूड वाइज क्या होगा, इंडिविजुअली दोनों का मॉड प्लस कर दो। किसी को दिक्कत? क्या हो रहा है, एक वेक्टर अगर लेफ्ट टू राइट जा रहा है, दूसरा भी लेफ्ट टू राइट जा रहा है, दोनों को हमने ऐड कर दिया तो टोटल मिला के एल्जेब्रिक सम बढ़ जाएगा कि नहीं। एग्जाम्पल के तौर पे सोचते हैं, जाने दो एरोप्लेन तो बताता हूँ, ठीक है, ठीक है, चलो। अब मान लो मेरे पास यहाँ जैसे अब ये टेबल है अपना, भारी सा टेबल है, एक बच्चा आता है धक्का मार रहा है, दूसरा बच्चा भी साथ में मिलके धक्का मार रहा है, तो दोनों की फोर्स ऐड हो जाएगी कि नहीं, क्योंकि दोनों का धक्का एक ही साइड में है, तो नेट फोर्स कहाँ लगी, F one plus F two हुई कि नहीं। मैग्नीट्यूड कितना निकला, एफ वन का मैग्नीट्यूड प्लस एफ टू का मैग्नीट्यूड, यही लिखा है यहाँ पे, और तो कुछ नहीं है। समझ में आया पक्का? अब डिफरेंस में क्या होगा, सब्ट्रैक्शन में, या हम सिंपल एडिशन की ही बात करें, लेकिन क्या कर रहे हैं, एक बच्चा यहां से धक्का मार रहा है और दूसरा बच्चा दूसरी साइड से आके ऑपोजिट साइड में धक्का मारने लग गया।
ए जो इस साइड में धक्का मार रहा था, बी ऑपोजिट साइड में धक्का मार रहा है, तो अब क्या ऐड होएँगे? ये डायरेक्शन उल्टी है तो क्या होगा, माइनस हो जाएँगे। तो ए प्लस ऑफ माइनस बी लिख लो या ए माइनस बी लिख लो, बात तो सेम ही रहनी चाहिए। इसमें हम क्या मान के चल रहे हैं कि ए का मैग्नीट्यूड ज़्यादा है बी से। डन है, सिंपल बात है बच्चे ये। फिर आता है हमारे पास ये। अब ये क्या है, ये हम बात कर रहे हैं बच्चा नेट डिस्प्लेसमेंट की। अब नेट डिस्प्लेसमेंट का एग्जैक्ट मीनिंग क्या है, यहां पर अगर मेरे पास देखो, अगर मेरे पास एक वेक्टर है, ऑब्जेक्ट के हिसाब से समझना, एक ऑब्जेक्ट है यहां से चला और पी पे चला गया, डन, ये पहली डिस्प्लेसमेंट। पी से फिर क्यू पे चला गया, ये दूसरी डिस्प्लेसमेंट। ओवरऑल टोटल डिस्प्लेसमेंट कितनी है, ये है कि नहीं, यहां से इधर आया, इधर से इधर आया, फाइनल और इनिशियल पोजीशन के बीच में तो डिस्प्लेसमेंट वेक्टर यही बना कि नहीं, ये रिजल्टेंट आ गया उसका, है ना। हम तो नेट vectors के बारे में तो डिस्प्लेसमेंट देखते हैं ना, डिस्टेंस थोड़ी, तो हमें इनसे क्या लेना देना, वो फाइनल रिजल्टेंट आया कि नहीं। तो ए प्लस बी का वेक्टर के अंदर सम करेंगे तो उसका रिजल्टेंट वेक्टर आ जाता है। डन है। इसी को मैं इस फॉर्म में कैसे लिख रहा हूं, मल्टीपल टाइम्स हमने डिस्प्लेस करा दिया। पहला ओ से पी तक, पी से बी तक, तो रिजल्टेंट क्या है बच्चे हमारे पास, रिजल्टेंट आ गया है ये वाला, डन। अब ए से बी वाला और फिर ये वाला, क्या किया, ये और ये, इन दोनों का रिजल्टेंट क्या आएगा, ये बीच वाली line A plus B plus C, फिर इस A plus B plus C D के साथ रिजल्टेंट क्या आएगा, A plus B plus C plus D, निकला कि नहीं? सिंपल बात है बच्चा, अन्वेषण पक्का, आकाश बच्चा पता चल रहा है ये, युवराज, है ना। तो इस तरीके से हम इनकी डिस्प्लेसमेंट निकाल सकते हैं, डन। इसके बाद हमारे पास आता है बच्चा ट्रायंगुलर लॉ ऑफ वेक्टर एडिशन, ये हम नेक्स्ट क्लास में कवर करेंगे, ठीक है। बाय।